नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9NEWS और मैं हूं आपके साथ श्रुति। 22 विधायकों के बागी हो जाने के बाद अल्पमत में आई कमलनाथ सरकार ने फ्लोर टेस्ट का सामना नहीं किया और बता दें आपको कि कमलनाथ ने मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया और इसी के साथ ही अब जो है मुख्यमंत्री चेहरे के नाम पर प्रश्न चिन्ह उठ चुका है कि अब मुख्यमंत्री कौन होगा। इसी के साथ ही राज्य में पिछले 18 दिनों से चल रहे राजनीतिक ड्रामे का भी मुख्यमंत्री कमलनाथ के इस्तीफे के बाद अंत हो गया। इस घटनाक्रम के बाद अब सबकी निगाहें बीजेपी की तरफ है कि वो किसे मुख्यमंत्री चुनेगी। तीन बार से सीएम रह चुके हैं शिवराज सिंह चौहान और उनका नाम जो है सबसे पहले है, सबसे आगे है रेस में। वहीं शिवराज सिंह चौहान ने ही ज्योतिरादित्य सिंधिया को बीजेपी की तरफ खींचा है। जब वे बीजेपी में शामिल हो गए तो शिवराज ने ट्वीट भी किया था कि महाराज के साथ शिवराज। ऐसे में सिंधिया की चॉइस पर पार्टी नेतृत्व मुहर लगा सकता है, मगर पार्टी चौंकाने वाला फैलासा, फैसला भी कर सकती है। यानी कि अगर बा, बात की जाए शिवराज सिंह चौहान की तो 2005 से 2018 तक लगातार 13 साल मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे हैं। उन्होंने एमपी के अगले सीएम की रेस में सबसे आगे माना जा रहा है। हालांकि उनका 13 साल तक सीएम बने रहना ही उनके खिलाफ जा सकता है, क्योंकि बीजेपी का शीर्ष नेतृत्व नए चेहरे को मौका देने में दिलचस्पी दिखाता है। भले ही शिवराज सबको स्वीकार्य ना हो, मगर एमपी में बीजेपी के सबसे ज्यादा लोकप्रिय नेता वही हैं। सीएम पद पर कौन बैठेगा, इसमें कांग्रेस छोड़कर बीजेपी में आए ज्योतिरादित्य सिंधिया की राय भी अहम हो सकती है। वहीं बता दें आपको कि सूत्रों के अनुसार बीजेपी के एक सूत्र का कहना है कि आजकल जिस तरह से बीजेपी नेतृत्व फैसला लेता है, कोई पूरे विश्वास से नहीं कह सकता है कि उसका रास्ता साफ है, क्योंकि अब ऐसे फैसले कांग्रेस की तरह हाईकमान स्टाइल में होते हैं। किसी नेता को चुनने में इतना सरप्राइज रहता है कि टॉप लीडरशिप के अलावा कोई नहीं जानता कि कौन सीएम होगा। जी हाँ, जहां सीएम की रेस में शिवराज सिंह चौहान आगे हैं, तो वहीं था थावरचंद गहलोत को भी कहा जा रहा है कि कुर्सी मिल सकती है। नरेंद्र तोमर भी हो सकता है कि उन्हें भी कुर्सी मिल सकती है। अब ऐसे में सवाल ये उठता है कि क्या शिवराज सिंह चौहान का रास्ता साफ है? जहां पर शिवराज सिंह चौहान जो है यहाँ पर बता दें कि रेस में सबसे आगे हैं। अब ऐसे में क्या शिवराज सिंह चौहान मुख्यमंत्री बनेंगे? क्या ज्योतिरादित्य सिंधिया कोई फैसला, यहाँ पर अगर बात की जाए तो ज्योतिरादित्य सिंधिया की राय बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि कांग्रेस के कद्दावर नेता रहे हैं ज्योतिरादित्य सिंधिया और अब बीजेपी में शामिल हो चुके हैं, तो सिंधिया का भी जो है कहा जाए तो राय बहुत ही महत्वपूर्ण है। वहीं नरोत्तम मिश्रा का नाम भी चर्चा में है, लेकिन जब बात की जाए सिंधिया की, ज्योतिरादित्य सिंधिया की, तो यहाँ पर उनकी राय बेहद ही महत्वपूर्ण हो जाती है। अब ऐसे कहा जा रहा है कि शिवराज सिंह चौहान लगभग 15 सालों की अगर बात करें तो जहां पर वो मुख्यमंत्री रहे हैं और पंद्रह सालों तक बीजेपी सत्ता में रही है। अब ऐसे में जो है अब सामने आएगा फैसला बीजेपी की तरफ से कि अब अगला सीएम कौन होगा। हालांकि अगर बात की जाए बीजेपी की तो यहाँ पर बीजेपी कुछ चौंकाने वाला खुलासा भी कर सकती है। अब चौंकाने वाले फैसले की अगर बात करें तो ज्योतिरादित्य सिंधिया भी हैं और ज्योतिरादित्य सिंधिया अगर जब तक ज्योतिरादित्य सिंधिया शिवराज सिंह चौहान पर पूरी मुहर नहीं लगा देते तो कहा जाता है, सूत्रों के अनुसार कहा जा रहा है कि उनकी राय बहुत ही महत्वपूर्ण है और ऐसे में शिवराज सिंह चौहान के लिए ज्योतिरादित्य सिंधिया का मुंह, की राय का मुहर लगना बेहद ही महत्वपूर्ण है। आपको क्या लगता है कमेंट बॉक्स में कमेंट कर जरूर बताएं। बाकी तमाम जानकारियों के लिए बने रहिए हमारे साथ। मिलेंगे अगले वीडियो में। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।